Subscribe now and press the bell icon. Never.
Hello everyone, welcome to the All India Speed Test discussion. तो आज के इस डिस्कशन में क्या करना है, ST 39 जो स्टेट लेवल पर था उसमें मैथ्स के क्वेश्चंस का हम लोग डिस्कशन करेंगे। ठीक है, चलो तो वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को लेते हैं और देखते हैं क्या क्या उसके आंसर्स आ रहे थे। सबसे पहला क्वेश्चन क्या था हमारे पास कि a fan is sold at 20% discount, 20% discount पर बेचा था, सीपी कॉस्ट प्राइस दे रखा था और 30% प्रॉफिट भी हुआ। तो बताया मार्क प्राइस अंकित मूल्य क्या होगा। तो इस कंडीशन में मार्क प्राइस यानी कि अंकित मूल्य कितना कॉस्ट प्राइस है 960, 20% डिस्काउंट हुआ तो कितना बचा 80, यहां लिख दीजिए। अगर 30% प्रॉफिट हुआ तो विक्रय मूल्य कितना हो जाता है 100 प्लस 30 130। इसको सॉल्व कर लें, ये कैंसिल हो जाएगा, ये 12 टाइम डिवाइड होगा, 12 13 का कितना होता है 156, तो ये आ जाएगा आपका 1560, 1560, ऑप्शन नंबर सी बनेगा। Next, find the prime, find the prime factor, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या या फिर अभाज्य कारकों की संख्या, एक ही बात है, निकालना था। तो पहले जितनी भी संख्याएं दे रखी है ना, इनको अभाज्य गुणनखंड में बदल लो। 30 है, जैसे इसको हम लिखेंगे 2 गुणा 3 गुणा 5 और होल पावर कितनी हो जाएगी 5। 24 कितना होता है, 8 3 24 होता है, 8 3 24, तो 8 क्या होगा 2 की घात 3 और ये क्या आ जाएगा 3, पावर कितनी आ जाएगी 5। अब ये क्या बनेगा 2 की घात 5 गुणा 3 की घात 5 गुणा 5 की घात 5। अब घातांक के नियम से 3 और 5 गुणा कर दो, 2 की घात 15 गुणा मल्टीप्लाई लग जाएगा यहाँ पर और 3 की घात 5। तो और आगे क्या होगा, 2 की घात 15 यहाँ है, 5 यहाँ है, तो 2 की घात कितना हो गया 20 हो गया, गुणा कर लें। 3 की घात 5 यहाँ है, 3 की घात 5 यहाँ है, तो गुणा में घातें जुड़ जाएंगी, 3 की घात 10 और 5 की घात 5 बचा। ठीक है, अगर आपको चाहिए प्राइम फैक्टर्स यानी कि अभाज्य गुणनखंड या फिर अभाज्य कारक, ठीक, तो क्या होगा, अगर आपने अभाज्य गुणनखंड कर लिया, सारी सारी घातों को जोड़ दो, 20 प्लस 10 प्लस 5 35, 35 जो होगा इसका आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट, ए की इनकम बी से 60% कम है, मतलब कि बी अगर 100 होगा तो ए को 60% कम, 100 का 60% 60 कम करो यानी कि ए कितना हो जाएगा 40। क्या बोला है, B is what percent more than A, तो बी ए से कितना ज्यादा है 40 का डिफरेंस आ रहा है।
चालीस का नहीं साठ का डिफरेंस आ रहा है, ठीक, हाँ साठ ज्यादा है, तो प्रतिशत में मान कितना होगा, साठ जिससे तुलना कर रहे हैं, किससे तुलना की गई है, ए से, तो ए का मान चालीस बटे में और प्रतिशत के लिए गुणा सौ, बीस दो बार, बीस तीन बार, दो से काट दें इसको पचास बार, तो ये आ जाएगा आपका एक सौ पचास परसेंट ज्यादा बनेगा, ठीक, ऑप्शन नहीं बन जाएगा। अगला, दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, पहली संख्या और दूसरी संख्या ऐसे लिख लो, तीन अनुपात चार। फिर क्या लिखा हुआ है, on increasing each number by 27, दोनों को 27 बढ़ाया गया, मतलब पहले वाले को भी दूसरे को भी, तो नौ ग्यारह का अनुपात बन गया। तो पहले हम ये चेक करते हैं कि यहां पर ये अंतर बराबर आ रहा है कि नहीं, यहां पर तो नहीं है, नहीं आता तो अंतर बराबर कर लेते हैं। कैसे, जो नीचे वाली संख्याएं हैं उनका अंतर चेक करें, नौ और ग्यारह का अंतर कितना, दो, इसकी गुणा ऊपर वाले से कर दें, ठीक है, दो तिया छह, दो चौक आठ, ऊपर वाले का अंतर कितना आ रहा है एक, उसकी गुणा नीचे वाले से कर डालो, नौ और ग्यारह। ऐसा करने पर क्या होगा, दोनों का अंतर बराबर हो जाएगा, मतलब तीन तीन जोड़ा, तीन नहीं जोड़ा गया, कितना जोड़ा गया है सत्ताईस, ठीक, तो तीन का मान कितना है सत्ताईस के बराबर, तो एक का मान नौ के बराबर। पूछा क्या गया है, the sum of the numbers, ठीक है, सम यानी कि योग बताना है, तो योग क्या आएगा, पहली संख्या आपकी कितनी है, ओरिजिनल वैल्यू तो ये वाली है, यानी कि नौ गुणा छह प्लस दूसरी क्या हो जाएगी आपकी आठ गुणा नौ, ठीक, तो ये हमारी पहली संख्या नौ गुणा छह, आठ गुणा नौ, नौ छह चौवन और आठ ने बहत्तर, दोनों को जोड़ दो, सात पांच बारह, एक सौ बीस, चार चौबीस, दो छब्बीस, एक सौ छब्बीस आ जाएगा। या फिर ऐसा भी कर सकते थे, आठ और छह को जोड़ो चौदह, चौदह की नौ से गुणा कर दो, ठीक, एक सौ छब्बीस आ जाएगा। अगला, a rope is 24 centimeter, uh, 24 centimeter, 5 centimeter away from the center of point of the circle, मतलब एक सर्किल बना लो, ये उसका केंद्र है, उससे पांच सेंटीमीटर दूरी पर एक ऐसे रस्सी लगा दो, ठीक, ये पांच सेंटीमीटर की दूरी हमारे पास है। तो केंद्र से जब हम इस रेखा को मिलाते हैं तो लंबवत रेखा क्या करती है, इस जीवा, इसको जीवा मान लो, आधे आधे दो भागों में डिवाइड करेगी, मतलब 24 सेंटीमीटर तो 12 सेंटीमीटर इधर होगा और 12 सेंटीमीटर इधर आ जाएगा, ठीक, त्रिज्या यही तो इसकी त्रिज्या है आर, ठीक। अब देखो ये पांच है, ये बारह है, तो हम बता सकते हैं पाइथागोरस ट्रिपलेट बन गया, तेरह आएगा, वरना सॉल्व करना हो तो क्या आएगा, आर इक्वल्स टू बारह का स्क्वायर प्लस पांच का स्क्वायर, बारह का एक सौ चौवालीस, पांच का पच्चीस, एक सौ उनहत्तर, तो कितना आ जाएगा, तेरह सेंटीमीटर त्रिज्या बन जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रेजेंट एज ए और बी का अनुपात है तीन अनुपात पांच, प्रेजेंट का अनुपात है ए अनुपात बी थ्री रेशियो फाइव।
यहाँ पर प्रेजेंट लिख लेते हैं, ठीक। फिर क्या लिखा है, five years after becomes thirteen ratio twenty. भाई पांच साल बाद क्या हुआ, तेरह अनुपात बीस हो गया, मतलब दोनों की उम्र में पांच पांच साल ऐड हो गया। तो फिर से वही चेक करो, पांच और बीस का डिफरेंस पंद्रह, तीन और तेरह का डिफरेंस दस। भाई अंतर बराबर नहीं है तो अंतर बराबर करना पड़ेगा, तो बिल्कुल कर लेते हैं बराबर। कैसे होगा, तेरह और बीस का डिफरेंस सात, सात की गुणा ऊपर इक्कीस और पैंतीस, ये हमारा क्या आ गया, पी फॉर प्रेजेंट आ गया। तीन और पांच का अंतर दो, दो की गुणा नीचे वालों से, तेरह दूनी छब्बीस और चालीस, अंतर बराबर हो गया, हाँ बिल्कुल हो गया। पांच है और क्वेश्चन में कितना बोला था, ये भी पांच वर्ष है, तो एक का मान एक वर्ष के बराबर होगा। बताना क्या है, present age of B, B की वर्तमान आयु, तो ये तो वर्तमान आयु है, ठीक, तो बी की प्रेजेंट एज कितनी हो जाएगी, पैंतीस साल। क्यों? क्योंकि एक यूनिट एक वर्ष को दिखा रहा है, तो पैंतीस यूनिट जो है पैंतीस वर्ष को ही दिखाएगा। अगला, एक आर्टिकल है, उसको छिहत्तर सौ रुपए में बेचा दस परसेंट डिस्काउंट पर, और कितना एडिशनल डिस्काउंट दिया जाए कि सेलिंग प्राइस अट्ठावन चौदह हो जाए, मतलब दो डिस्काउंट लगे, एक हमें दे रखा है, दूसरा कैलकुलेट करना है। चलो देखते हैं इसको। भाई छिहत्तर सौ था, इस पर दस परसेंट डिस्काउंट लग गया, तो ये तो हंड्रेड परसेंट मान है, दस परसेंट डिस्काउंट लगा, इसका मतलब कितने बेचा जाएगा, नब्बे परसेंट में। नब्बे परसेंट निकालो छिहत्तर सौ का, कितना आएगा, ये दो जीरो कैंसिल हो जाएंगे, परसेंटेज एक जीरो लगाओ, nine six fifty four carry five, nine seven sixty three plus five sixty eight, अड़सठ चालीस। इसके बाद मान लिया यहाँ पर डी डिस्काउंट लगा, तब जाके वस्तु हमारी कितनी अट्ठावन चौदह की बन रही है, ठीक। तो यहां से यहां तक डिस्काउंट लगा है और ये डिस्काउंट का परसेंटेज बताना है कितना है। भाई अट्ठावन चौदह है, चौदह कम कर लो, अट्ठावन और अड़सठ कितना हो जाएगा एक हजार, और चालीस और चौदह का डिफरेंस कितना हो छब्बीस, तो एक हजार छब्बीस का क्या होगा, डिस्काउंट हो जाएगा। तो डिस्काउंट का परसेंटेज क्या होगा, एक हजार छब्बीस डिवाइड में अंकित मूल्य जहां पर डिस्काउंट लगा यानी कि अड़सठ चालीस, ठीक, और प्रतिशत के लिए गुणा सौ, एक जीरो काट दें, उन्नीस से भाग कर दो, उन्नीस तीन सत्तावन और उन्नीस तीन एक सौ चौदह, उन्नीस पंजे पिचानवे, उन्नीस चौक छिहत्तर, ये डिवाइड हो सकता है क्या नौ से, नौ चौक छत्तीस, नौ छः, यानी कि कितना बन गया आपका तीन और दो, तीन बटे दो, दो इसे काट देगा पांच बार, तो यहां से हमारा क्या बन जाएगा आंसर, पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दूसरी बार में लगाना पड़ेगा। अगली क्वेश्चन, इकतालीस क्रमागत संख्याओं का औसत कितना है, क्रमागत ऑड नंबर्स यानी कि विषम संख्याओं का औसत कितना है, उनचास है। औसत का मतलब क्या होता है, बीच का नंबर, तो मतलब उनचास तो आ गया बीच में, ठीक।
हम्म, इकतालीस का क्या है, average of 41 consecutive odd numbers is 49, ठीक, तो बीच में आ गया उनतालीस। सबसे बड़ा नंबर बताना है भाई। विषम संख्याओं में क्या होता है, दो दो का अंतर होता है, एक तीन पांच सात, और इकतालीस है संख्याएं, तो इकतालीस की संख्या बीच में, बीस संख्याएं इसके पीछे होंगी और बीस इसके आगे होंगी, मतलब ट्वेंटी नंबर्स पीछे और बीस नंबर इसके आगे, और सब में दो दो का डिफरेंस होगा, तो दो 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 जोड़ते चले जाओ लास्ट में कहां तक, उनचास तक, सॉरी बीस तक। तो लास्ट वाला नंबर क्या होगा, लास्ट नंबर, लास्ट बोल दो या फिर लार्जेस्ट बोल दो, क्या होगा, उनचास में दो का अंतर है और बीस संख्याएं जोड़ दो, कितना आ जाएगा, 89, ऑप्शन नंबर ए बन जाएगा। इसको सरल करना है, चलो भाई सॉल्व करते हैं इसको। बॉडमास का रूल लगाना है, पहले ब्रैकेट खोल लें, ठीक, तो ये क्या बनेगा, बीस माइनस, ब्रैकेट क्या कहता है, अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस, पॉइंट लगा तो चौदह आएगा, चौदह में मतलब इसकी गुणा आ जाएगी चौदह में छह जीरो बीस, तो बीस ऐसे लिख दो, माइनस माइनस नहीं होगा क्यों, पहले इसको हल करना पड़ेगा। तीन के बटे में क्या आएगा, जीरो पॉइंट नाइन गुणा एक पॉइंट पांच और प्लस दो। अब देखो ये पॉइंट कट गया, पंद्रह तीन पैंतालीस, तो नौ से काटोगे पांच बार आएगा, बीस में से पांच घटाओ पंद्रह, और पंद्रह में से दो जोड़ो सत्रह, तो आंसर हमारा क्या बनेगा, बीस माइनस सत्रह यानी क्या आ जाएगा तीन, इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी बन जाएगा। Next question, sum of two numbers is eight twenty, दो संख्याओं का योग हमारे पास है और उनका एलसीएम लासा भी दे रखा है चार हजार उनसठ है, उन संख्याओं के बीच का अंतर बताना है, ठीक, तो ये जितनी वैल्यू लिखी है उसका अंतर दे रखा है। तो नंबर मान लें, मान लिया संख्या है ए और बी और एच उनका है मासा एच सी एफ, ठीक, तो संख्या का योग क्या होगा, A H plus B H बराबर संख्याओं का योग आठ सौ बीस, ठीक, और ऐसे ही अगर हम एलसीएम निकालें तो क्या होगा, ए गुणा बी गुणा एच, ठीक, हम्म, और बराबर कितना आ जाएगा चार हजार उनसठ। अब क्या करना है, यहां से एच कॉमन ले लो और दोनों संख्याओं को समीकरण को मान लो ये समीकरण एक है और मान लिया समीकरण दो है, दोनों को भाग कर दो, एच ए प्लस बी बटे ए बी एच बराबर आठ सौ बीस बटे कितना आ जाएगा चार हजार उनसठ, तो यहाँ एच कट जाएगा, ठीक है। अब ये ए प्लस बी बटे ए बी, आठ सौ बीस को क्या लिखेंगे इकतालीस गुणा बीस, और चार हजार उनसठ को क्या लिखेंगे इकतालीस गुणा निन्यानवे, ये कट जाएगा, तो ए प्लस बी बटे ए बी बराबर कितना आ जाएगा बीस बटा निन्यानवे। अब क्या करना है, अब ए और बी के आपको दो मान लगाने हैं, ऐसा मान जिनको गुणा कर जोड़ने पर तो बीस आए और गुणा करने पर निन्यानवे आए। समझ में आ रहा होगा क्या होगा, ए बराबर ग्यारह कर लें और बी बराबर नौ कर लें, ठीक। तो संख्याएं अब बताना क्या है, उन संख्याओं का अंतर बताना है, ठीक। अंतर बताने के लिए पहले आपको h का मान पता हो, तो यहां लगा दो h ग्यारह प्लस नौ, संख्याओं का योग आठ सौ बीस था, ग्यारह नौ बीस है, बीस से काट दो इसको, कितना हो जाएगा आपका इकतालीस, तो h का मान कितना आ जाएगा इकतालीस। और हम निकालेंगे इसका डिफरेंस, अंतर क्या आएगा, h common a minus b, h का मान इकतालीस है, ग्यारह माइनस नौ यानी कितना आ जाएगा इकतालीस दूनी बयासी, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर बन जाएगा, ठीक। तो यहां तक जो क्वेश्चंस थे जो हमारे ST 39 में स्टेट लेवल में आए थे वो मैंने आपको बता दिए। इसी तरह से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करें और सारी ही एसटी का डिस्कशन हम लोग डे बाय डे करते जाते हैं, जैसे एसटी कराते हैं। तो जुड़े रहे mahendras के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। Thank you everyone.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.